नमस्कार, Crico पर आपका स्वागत है। जय हिंद, मैं हूं raunak. चालू हो चुका है India Australia special. Vizag one day में हार के बाद अब फैंस तीसरे वनडे में सिर्फ एक ही अरमान के साथ अपने टीवी या मोबाइल पर मैच ऑन करेंगे और वो अरमान है Rohit और Kohli. मानो ना मानो ये सत्य है कि Rohit और Kohli चलेंगे तो इंडिया जीतेगा, मगर ये दोनों ही बल्लेबाज अब तक खेले गए सीरीज के दोनों वनडे मैचों में लंबे लंबे स्टेप्स की जगह सिर्फ बेबी स्टेप्स ही ले पाए। तो क्या बाईस मार्च को चेन्नई में दिखेगा सीरीज के फाइनल में Rohit और विराट का चमत्कार? यही है आज सबके सामने खड़ा सबसे बड़ा सवाल। अब देखिए साहब, खेल में क्या होगा ये खिलाड़ियों के खेल पर डिपेंड करेगा, मगर मैच से पहले क्रिकेट समझने वाले और जानने वाले मैच में क्या-क्या हो सकता है इस पर ग से ज्ञान देने वाले हैं और इनमें से कुछ ज्ञानधारी तो दोनों भाई को ही टीम में वापस आने की बात कर रहे हैं।
अब तक तो उसको आ जाना चाहिए था।
खैर जो नहीं हो सकता उस पर चर्चा करने का कोई मतलब रीजन ही नहीं, इसीलिए आगे की सोच ही एकमात्र रास्ता है। और आगे की सोच यही कहती है कि Team India को अपनी बैटिंग में लगे जंग को जल्दी से मिटाने की जरूरत है और ये काम विराट और Rohit से बेहतर और कौन कर सकता है। दोनों जब Team India को स्ट्रॉन्ग बेस देंगे तो राहुल, स्काई और जड्डू को भी बैटिंग करने में आजादी मिलेगी। साल दो हज़ार तेईस की शुरुआत में भारत ने श्रीलंका को तीन जीरो से पीटा, फिर न्यूजीलैंड पर क्लीन स्वीप किया, लेकिन ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम के सामने मामला थोड़ा टाइट हो गया है। जिन बल्लेबाजों ने श्रीलंका के खिलाफ और न्यूजीलैंड के खिलाफ इसी साल दो दो बार तीन सौ से ज्यादा रन बनाए, वो अब ऑस्ट्रेलिया के सामने दो मैचों में सौ पार करने से पहले ही हांफ रहे हैं। मतलब साफ है कि वनडे क्रिकेट में ऑस्ट्रेलिया का दबदबा आज भी बरकरार है, मगर इस बात से घबराने की बजाय Team India को सॉलिड कमबैक करना होगा और इस कमबैक का मार्गदर्शन Team India के इन दो चैंपियन बल्लेबाजों को ही करना होगा। दूसरे वनडे में हार के बाद Rohit Sharma ने कहा कि हमारे बैटर्स ने खुद को मैच में अप्लाई नहीं किया। तो जनता पूछना चाहती है कि Rohit भाई, बैटर्स को मैच में अप्लाई करने के लिए क्या किसी ने रोका था क्या?
नहीं।
<laughs> तो बात सिर्फ इतनी सी है कि मौजूदा टाइम में न्यूजीलैंड, श्रीलंका, वेस्टइंडीज और Pakistan से हमारा कंपटीशन नहीं है, बल्कि हमारा कंपटीशन ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड जैसी टीमों से है। और इन बड़ी टीमों का शिकार करने के लिए Team India के पुराने दो शेरों को जागना होगा, तभी तो वर्ल्ड कप वाले साल में इंडियन फैंस को चैन की सांस मिलेगी। तो क्या आप भी मेरी तरह इंतजार में बैठे हैं कि कब दिखेगा हिटमैन और किंग Kohli का जलवा एक साथ? अगर आपका जवाब है हाँ तो कमेंट करो ना। वैसे Rohit और विराट ने पहला वनडे मैच एक साथ साल दो हज़ार आठ में खेला था, मगर साथ में पहली बार बैटिंग करने का मौका ही साल दो हज़ार दस में साउथ अफ्रीका के खिलाफ, जब दोनों ने तीसरे विकेट के लिए पचानवे जोड़े। तब Rohit Sharma मिडिल ऑर्डर में खेलते थे, विराट वन डाउन। इस मैच के बाद से हिटमैन और किंग की जोड़ी मैदान पर रनों की रेल दौड़ाती गई और उम्मीद तो हम यही करेंगे कि चेन्नई में Rohit Sharma और Virat Kohli की रेल ऑस्ट्रेलिया के इंजन को फेल कर दे। वनडे क्रिकेट के इतिहास में Rohit और Kohli ने एक साथ बैटिंग करते हुए अब तक चार हज़ार नौ सौ अट्ठानवे रन बना लिए, यानी साथ में दो रन और बनाते ही Rohit और विराट की जोड़ी वनडे क्रिकेट में पांच हज़ार रन बनाने वाली आठवीं जोड़ी बन जाएगी। Rohit Sharma और विराट ने अब तक अट्ठारह सेंचुरी और पंद्रह फिफ्टी साझेदारी साथ में निभाई है और इसमें ज्यादातर मौकों पर मैन इन ब्लू ने सामने वाली टीम को हराया है। इन टीमों में से एक टीम ऑस्ट्रेलिया की भी है, जब Rohit और Kohli की एक सौ छियासी की पार्टनरशिप ने ऑस्ट्रेलिया को 359 रनों के शिप को भी जयपुर के मैदान में डिबो दिया था। अब चेन्नई में भी ऐसी एक चमत्कारी साझेदारी Team India के इन दोनों धुरंधरों को करनी होगी ताकि वाइजैग में मिली हार के सदमे से Team India के फैंस निकल पाएं। तो क्या लगता है आपको, क्या चेन्नई वनडे में Team India सीरीज जीतने में कामयाब हो पाएगी? जैसी भी हो आपकी राय हमें जरूर बताएं। साथ ही ये लिखिए कि वीडियो आप किस शहर से देख रहे हैं। जाते जाते हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करते हुए जाएगा। इंस्टाग्राम और Telegram पर भी राम राम जरूर कहिएगा। कल मिलते हैं एक और वीडियो के साथ यहीं पर। Thank you for watching Crico. जय हिंद।